Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में full circle umbrella lehenga की cutting और stitching करना बताएंगे। तो मैंने पाँच मीटर का मेन फैब्रिक लिया है और तीन मीटर का इनर लिया है। पहले हम लेंथ का मेजरमेंट करेंगे। जैसे लहंगे की लेंथ है फोर्टी इंच और उसमें से टू इंच की बेल्ट लगाएंगे। फोर्टी इंच में से टू इंच माइनस करेंगे तो थर्टी एट इंच बचेगा। प्लस वन इंच करेंगे मार्जिन के लिए, वो दोनों साइड सिलाई में जाएगा। तो टोटल लहंगे की लेंथ थर्टी नाइन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। सेम तरीके से वेस्ट का मेजरमेंट करेंगे। जैसे वेस्ट है थर्टी टू इंच, दो इंच की लूजिंग रखेंगे। Thirty two inch plus two thirty four inch आएगा। थर्टी फोर इंच को एट से डिवाइड करेंगे तो फोर पॉइंट थ्री इंच आएगा। वेस्ट की मार्किंग फोर पॉइंट थ्री इंच पर करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ये पेपर लिया है, इसको फोल्ड कर लेंगे लेंथ की साइड से इस तरीके से। पहले हम इसको टू लेयर में फोल्ड करेंगे और इस तरीके से जब कॉर्नर से हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे तो ये umbrella lehenga की मार्किंग हो गई, ये इसकी लेंथ है। तो जब हम full circle umbrella lehenga बनाने के लिए एक बार और फोल्ड कर लेंगे तो आप देख सकते हैं अभी ये फोर लेयर में फोल्ड है और ये इसकी लेंथ है। अब यहाँ से इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे। ये लेंथ है और नीचे से सर्कल बनाएंगे, टॉप साइड भी मार्किंग कर लेंगे। तो सेम तरीके से हम फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे। देखिए ये इसकी विड्थ है और ये लेंथ है। लेंथ की साइड से पहले इसको टू लेयर में फोल्ड करेंगे और उसके बाद इसको फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अब इसमें फोर लेयर हैं। अब फोल्डेड वाली साइड से ट्रायंगल की शेप में एट लेयर में फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं फैब्रिक को एट लेयर में फोल्ड कर लिया है और फोल्डेड वाली साइड है, इसके दोनों कॉर्नर से किसी भी कॉर्नर पर हम मार्किंग कर सकते हैं। ये दोनों साइड से बराबर है। तो आप देख सकते हैं मैं इस वाले कॉर्नर पर मार्किंग करूंगी। जैसे मेरी वेस्ट है थर्टी फोर इंच तो उसको एट से डिवाइड करेंगे तो फोर पॉइंट थ्री इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब कॉर्नर से इंच टेप की हेल्प से दोनों साइड से बराबर करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और गोलाई में मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर इंची टेप रखेंगे और नीचे तक थर्टी नाइन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। तो इसी तरीके से गोलाई में इंची टेप रखते जाएंगे और मार्किंग करते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ये मार्किंग कर ली है। अब पॉइंट्सों को ज्वाइन कर लेंगे।
देखिए मार्किंग कर ली है, अब इसकी cutting करेंगे और बॉटम साइड अलग से पट्टी अटैच करेंगे। अब इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ cutting कर देंगे। लहंगे के बॉटम साइड से cutting कर ली है, अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब टॉप साइड से इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ इसकी cutting कर देंगे। तो आप देख सकते हैं full circle umbrella lehenga की cutting कर ली है। अब इसको ओपन करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके दो पार्ट की एक साथ cutting हो गई है। अब बेल्ट की cutting करेंगे। विड्थ 36 इंच पर मार्किंग करेंगे और लेंथ 5 इंच पर मार्किंग करेंगे। देखिए मैंने पॉइंटों में मार्किंग कर ली है। अब इन पॉइंट्सों को ज्वाइन करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब एज इट इज़ इसकी cutting करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने बेल्ट की cutting कर ली है। अब इसको stitching करते टाइम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब इनर की cutting करेंगे। मैंने तीन मीटर का इनर ले लिया है और इसको टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। अब इसको ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। ये वाला कॉर्नर उठाएँगे और ट्रायंगल की शेप दे देंगे। इसके ऊपर मेन फैब्रिक रखेंगे और चारों तरफ से सेट कर लेंगे। अब टॉप साइड से एज इट इज़ इसकी cutting करेंगे। मेन फैब्रिक के बिल्कुल बराबर cutting कर लेंगे और बॉटम साइड से इनर की दो इंच मार्किंग कम कर लेंगे। देखिए मैंने ये मार्किंग कर ली है। अब इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। देखिए एक साइड फोल्ड आ गया है तो इसको कट कर देंगे।
देखिए, इनर के दोनों पार्ट्स को सेपरेट कर लिया है। अब मेन फैब्रिक को रॉन्ग साइड से रखेंगे और इसके ऊपर इनर रखेंगे। चारों तरफ से सेट कर लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इसके चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे। देखिए, मेन पार्ट पर इनर अटैच कर लिया है। सेम तरीके से दूसरे वाले पार्ट पर भी इनर अटैच कर लिया है। अब मेन फैब्रिक को राइट साइड से रखेंगे और इसके ऊपर दूसरा पार्ट रखेंगे। देखिए, दोनों को एक दूसरे की राइट साइड रख लिया है। अब इसकी साइड में सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड सिक्स इंच पर मार्किंग करेंगे और लेफ्ट साइड जिप अटैच करेंगे। थ्री इंच पर एक और मार्किंग कर लेंगे। जहाँ तक मार्किंग कर रखी है वहाँ तक चारों फैब्रिक को बराबर करेंगे और सिलाई लगा देंगे। चारों फैब्रिक को बराबर कर लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है। अब इनर को साइड में कर देंगे और दोनों मेन फैब्रिक को बराबर करेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ये इनर अटैच कर लिया है और सिलाई लगा दी है साइड में। इनर पर अलग सिलाई लगाई है और मेन फैब्रिक पर अलग सिलाई लगाई है। और इस साइड हम जिप अटैच करेंगे। तो पहले बेल्ट अटैच करेंगे। फैब्रिक को राइट साइड से रख लिया है और इसके ऊपर बेल्ट रखेंगे। बेल्ट को और मेन फैब्रिक को राइट साइड से रख लिया है और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं लहंगे पर बेल्ट अटैच कर ली है और इसके दोनों साइड सिलाई लगा ली है। इस पर जिप अटैच करेंगे। मैंने फिटिंग की मार्किंग कर ली है राइट साइड और मैंने ये जिप ले ली है। जिप को ओपन कर लिया है। जिप की जो राइट साइड है उसको अंदर की साइड रखेंगे इस तरीके से।
और जो मार्किंग कर रखी है उसके ऊपर जिप रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। जिप के दूसरे पार्ट को दूसरी मार्किंग पर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। देखिए दो इंच बेल्ट पर भी मार्किंग कर लिया है और मार्किंग के ऊपर जिप को रखेंगे और बिल्कुल साइड से सिलाई लगाएँगे, जिप के ऊपर सिलाई नहीं लगाएँगे। अब जिप को बंद कर लेंगे और सिलाई लगाएँगे। अब दूसरी साइड सिलाई लगाएँगे। पहले डबल सिलाई से लॉक कर लेंगे। अब दूसरी साइड टर्न करेंगे। फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे जहाँ पर मार्किंग कर रखी है। इसके ऊपर जिप रखेंगे और धीरे-धीरे सिलाई लगा देंगे। अब जिप को ओपन करेंगे और लास्ट तक सिलाई लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने जिप अटैच कर ली है। देखिए जिप को लगाने का बिल्कुल आसान तरीका मैंने ये बताया है। बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जिप अटैच कर ली है। हाफ बेल्ट में भी अटैच करी है जिप। अब बेल्ट को फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई वाले फैब्रिक को अंदर करेंगे। चारों तरफ फैब्रिक को हाफ इंच फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ और सिलाई लगा देंगे। देखिए बेल्ट को अटैच कर लिया है और सिलाई लगा दी है। मैंने ये डोरी ले ली है, इसको सेफ्टी पिन की हेल्प से बेल्ट के अंदर इंसर्ट कर देंगे और अब चैन को बंद कर देंगे। अब इनर को बॉटम साइड से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे चारों तरफ। तो आप देख सकते हैं इनर को फोल्ड कर दिया है बॉटम साइड से फिनिशिंग के साथ।
मेन फैब्रिक पर पट्टी अटैच करेंगे। मैंने फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। मैंने इनर वाला फैब्रिक ही लिया है और तीन इंच पर मार्किंग करेंगे। अब सारे पॉइंट्सों को ज्वाइन कर लेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसकी cutting करेंगे। देखिए, मैंने तीन इंच की पट्टी कट कर ली है। इसको लहंगे पर अटैच करेंगे। लहंगे को सीधी साइड से रखेंगे और इसके ऊपर पट्टी एडजस्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं, इसके ऊपर पट्टी को एडजस्ट कर लिया है। हाफ़ इंच का मार्जिन रखेंगे और चारों तरफ़ सिलाई लगा लिए। अब इसको उल्टी साइड फोल्ड करेंगे। पहले इस तरीके से फिनिशिंग के साथ फोल्ड कर देंगे। उसके बाद हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ फोल्ड करेंगे। चारों तरफ़ से इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं बॉटम साइड से पट्टी को फोल्ड कर लिया है और सिलाई लगा दी है फिनिशिंग के साथ। और full circle umbrella lehenga बन के रेडी हो गया है। इस तरीके से आप किसी भी साइज़ का lehenga बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। Thank you so much.
अगर चैनल को अगर वीडियो लाइक करे तो ही सब्सक्राइब करना हो। यू गलत बोला तो मैं मैं दोबारा।